नमस्कार, आप देख रहे हैं BT News Bihar और मैं हूं पंकज भट्ट। बिहार विधानसभा 2020 को लेकर के बेगूसराय में सात विधानसभा पे चुनाव होने हैं। हमने आपको पिछले दिनों साहेबपुर कमाल विधानसभा का सीट टिकट कंफर्म को लेकर के एक दिखाया था। आज मैं आपको दिखाता हूं कि बछवाड़ा में, बछवाड़ा विधानसभा में क्या स्थितियां कमोबेश बनती जा रही हैं, आने वाले समय में बछवाड़ा का भविष्य कैसा होगा और बछवाड़ा में कौन-कौन से उम्मीदवार अपनी दावेदारी कर रहे हैं। महागठबंधन और गठबंधन, ये एनडीए, तो ये दोनों में कहीं भी अगर लड़ाई देखी जा रही है तो कमोबेश इन्हीं दोनों में, इन्हीं दोनों के उम्मीदवारों में लड़ाई देखी जाएगी। लेकिन एक बात है टिकट को लेकर के कि टिकट आखिर किसे मिलेगा। महागठबंधन से वैसे तो बछवाड़ा से स्वर्गीय रामदेव राय, जो कि यहाँ अभी भी वर्तमान विधायक हैं के श्रेणी में हैं, और उनके पुत्र गरीब दास का नाम घोषित हो चुका है। वहीं महागठबंधन में इस घोषणा को लेकर के संशय भी कार्यकर्ताओं में देखा जा रहा है। खास करके महागठबंधन के घटक दलों में अफरा तफरी सा दिखाई दे रहा है। कितनी एकजुटता दिखा पाते हैं ये चुनाव का वक्त बताएगा कि कितनी एकजुटता के साथ महागठबंधन बछवाड़ा में अपनी दावेदारी पेश की है, क्योंकि अलग-अलग घटक में अलग-अलग तरीके के नेता का अलग-अलग तरीके का मानना भी है। इस चीज़ को भी हम आपको अगले एपिसोड में दिखाएंगे कि किस घटक दल के नेता का क्या बयान आ रहा है महागठबंधन के उम्मीदवार को लेकर के। एनडीए में भी मारामारी, यानी आप समझिए तो एनडीए की स्थिति वही बनी हुई है जो बरसों से बछवाड़ा में हर चुनाव में बन जाती है। लोजपा अपनी दावेदारी पेश करती है तो भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता अपनी दावेदारी को लेकर के मुस्तैद नजर आते हैं। वैसी परिस्थिति में लोजपा के वहाँ पे जो कैंडिडेट हैं उसमें दो चेहरे का जिक्र अक्सर किया जा रहा है, एक है विनय सिंह और दूसरे हैं इंदिरा देवी। जहां विनय सिंह बरसों बछवाड़ा में अपना समय दिया है, अपनी मेहनत की बात करते हैं, सामाजिकता के रूप में लोगों के साथ रखने की बात दोहराते हैं, वहीं इंदिरा देवी भी लोगों के बीच मौजूद ही नज़र आ रही हैं। टिकट किसे मिलता है ये देखने की बात होगी। एक प्रत्याशी का और मैं लोजपा से चर्चा कर दूं जिन्होंने भी अपनी दावेदारी की बात शुरू कर दी है, वो हैं जिला पार्षद दुलारचंद सहनी।
पहले तो कयास लगाए जा रहे थे कि मुकेश सहनी के पार्टी से दुलारचंद सहनी आएंगे, लेकिन जैसे ही मुकेश सहनी, आपको मैं बता दूं कि महागठबंधन के घटक दलों में शामिल हैं, तो यह सीट निश्चित तौर पे महागठबंधन इस बार गरीबदास के अलावे किसी पर भी आजमाने की इच्छा शक्ति नहीं रख रही। कारण है कि गरीबदास के पिताजी वहाँ से विधायक थे और इस बार उन्हें कुछ न कुछ सहानुभूति वोट भी मिलने की आशंका व्यक्त की जा रही है। एक दमदार छवि के तरह को लेकर के बछवाड़ा में कांग्रेस पार्टी सजग नजर आ रही है। गरीबदास को प्राथमिकता से परोसा जा रहा है। स्थितियां क्या होगी नहीं होगी उसमें भी एक और बात है कि जब वामपंथ के लोग भी अलग से नारा देने के मूड में हैं कि वामपंथ भी वहां से चुनाव लड़ेगा, तो फिर महागठबंधन की स्थिति क्या हो सकती है, ये समझने की बात है। रामोद कुंवर एक ऐसा चेहरा है बछवाड़ा से जिसके तरफ युवाओं का आकर्षण ज़्यादा देखा जा रहा है। निश्चित तौर पे रामोद कुंवर के कंधों पर भी एक भार सा अभी प्रतीत होता होगा कि महागठबंधन की उम्मीदवार घोषित होने के बाद अब उनको क्या करना है, वो क्या डिसीजन ले पाते हैं, उनकी पार्टी क्या डिसीजन ले पाती है, बछवाड़ा में यह निर्णायक होगा। भारतीय जनता पार्टी अभी तक बछवाड़ा में सवर्ण उम्मीदवार को उतारते रही है, जबकि वहां से पिछड़ा वर्ग के उम्मीदवार जीत जाया करते हैं। ऐसी परिस्थिति में बासुकी शर्मा का नाम सबसे पहले आता है कि अगर अति पिछड़ा वर्ग से भारतीय जनता पार्टी विचार करती है तो बासुकी शर्मा और शत्रुघ्न चंद्रवंशी का भी नाम लिया जा रहा है। वहीं क्षेत्र में अपनी 41 दिवसीय पंचायत में यात्रा करने को लेकर के मशहूर फिल्म अभिनेता अमिय कश्यप का भी नाम जोर शोर से भारतीय जनता पार्टी में उठाया गया है। निर्णय क्या होता है ये देखने की बात है, लेकिन जो परिस्थितियां हैं और जिस तरीके की परिस्थिति अब बनते जा रही है बछवाड़ा में, निश्चित तौर पे एक संग्राम नहीं, एक महासंग्राम, एक चुनावी महासंग्राम आपको देखने को मिलेगा महागठबंधन और एनडीए के उम्मीदवारों के बीच। आपको मैं बता दूं कि बछवाड़ा जो कि बरसों से कांग्रेस ने कब्जा जमा लिया है, कांग्रेस अपना कब्जा बरकरार रख पाती है या उनका किला ढह जाता है, ये उम्मीदवार पे डिपेंड करेगा कि किस तरीके का उम्मीदवार को उतारा जा रहा है और किस पक्ष को वहाँ पे सीट मिलती है। लोजपा को सीट मिलती है या भारतीय जनता पार्टी को सीट मिलती है। लोक जनशक्ति पार्टी को अगर सीट मिल जाती है तो वैसी परिस्थिति में विनय सिंह का नाम जोर शोर से है। वहीं भारतीय जनता पार्टी में अनेकों नाम हैं। मैं एक तरफ से नाम आपको गिना देता हूं कि कितने सारे लोग भारतीय जनता पार्टी के तरफ से अपनी दावेदारी पेश कर रहे हैं। बलराम सिंह, बासुकी शर्मा, प्रभाकर राय, अमिय कश्यप, इन तमाम नाम को लेकर के प्रेम कुमार, इनका भी चर्चा है। लोजपा में विनय सिंह, इंदिरा देवी, दुलारचंद सहनी का नाम आ रहा है, तो जदयू में अमरजीत राय और क्रांति कुमारी का भी नाम सामने आ रहा है। देखना यह है कि बछवाड़ा में किसकी तकदीर जमती है और किसकी तकदीर फेल कर जाती है। अब बने रहिए BT News Bihar के साथ। हम आपको अगले एपिसोड में फिर अगले विधानसभा की चर्चा करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।